क्या आपके भी पकोड़े कढ़ाई में चिपक जाते हैं? तो ये वीडियो आपको ध्यान से ज़रूर देखना चाहिए। Hello, good morning viewers, welcome to back our channel. आप सब कैसे उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो आपको एंड तक देखना चाहिए। बहुत ही स्पेशल हैक मैं आपको बताने वाली हूँ जो आपकी लाइफ की बहुत सारी समस्याओं का हल कर देंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। देख लेते हैं पहला यूजफुल टिप। पहला यूजफुल टिप मेरा पकोड़े से जुड़ा हुआ है। क्या आपके पकोड़े भी ठीक से नहीं बनते हैं और कढ़ाई में चिपक जाते हैं? तो ये हैक आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो यहाँ पे मैं फ्राई कर रही हूँ फिश और ये देखिए अभी अभी मैंने इसे तेल में डाला है और ये ना कढ़ाई से चिपक नहीं रही है। अब आप सोच रहे होंगे ये कैसे हो सकता है, हम तो जब भी कुछ फ्राई करते हैं तो वो कढ़ाई से चिपक ही जाता है। तो यहाँ पर मैं इसे निकाल के आपको दिखा रही हूँ। तो पहले आप ये देख लीजिए कि ये कढ़ाई से बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो यहाँ पर एक स्पेशल ट्रिक है जो कि मैंने लगाई है, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो इसे आप जरूर करके देखिएगा। आपने जब भी कुछ फ्राई करना है कोशिश कीजिएगा आपने एल्यूमिनियम की कढ़ाई यूज नहीं करनी है, आपने यूज करनी है लोहे की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई में आप कुछ भी फ्राई कीजिए, स्पेशली जो पकोड़ा होता है या जो फिश होती है, ये बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं चिपकती है। ये दो महीने पहले ही मैं न्यू कढ़ाई लेकर आई हूँ, लोहे की है इसलिए इसका कलर ऐसा है, पर ये बहुत ज्यादा काम आती है जब भी मुझे पकोड़ा फ्राई करना होता है। बिल्कुल भी नहीं चिपकता है और जो तेल है वो भी बहुत कम लगता है। इतने से तेल में मैंने लगभग दो केजी फिश को फ्राई किया है, क्योंकि फिश में भी ऑलरेडी तेल होता है। ये बहुत ही कमाल का हैक है जो कि बहुत सारे लोग आपको नहीं बताए होंगे। क्या ये ट्रिक आपने अप्लाई करके देखी है, करी है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। और यहाँ पर देखिए मैं जैसे जैसे फिश डालती जा रही हूँ, दूसरी फिश ना अपने आप उसकी जगह बना रही है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है। बहुत ही कमाल का हैक है। तो आप ना कढ़ाई का चुनाव अगर लोहे की करेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपको पसंद आती है और आप इसे दूसरों को भी शेयर करेंगे अगर उनके पकोड़ा वगैरह भी कढ़ाई में चिपकते हैं। अगला यूजफुल हैक मेरा प्याज से जुड़ा हुआ है। जब भी हम प्याज को छीलते हैं तो प्याज को छिलते छिलते या प्याज पूरा काट लेते हैं, उसके बाद में हमारे हाथों में से बहुत ज्यादा ना बैड स्मेल आती है। अब हम बर्तन लिक्विड से हाथ धोएं या हैंड वॉश से धोएं या साबुन से धोएं, वो स्मेल ना जाने का नाम नहीं लेती है। तो एक छोटा सा नुस्खा मैं आपको बताऊंगी। तो जितना प्याज वगैरह है अच्छे से बड़े से छील लीजिए, कटिंग कर लीजिए। उसके बाद में आपने क्या करना है, आपके किचन में जो चाय पत्ती होती है, चाय पत्ती का यूज करना है। चाय पत्ती में हमें कुछ ऐड नहीं करना है। अगर आप पानी वगैरह ऐड करते हैं ना तो हाथ में कलर आ जाएगा। कुछ ऐड नहीं करना है, बस अच्छे से ना अपने हाथों में इसे स्क्रबिंग करनी है। अच्छे से स्क्रबिंग करेंगे, आप देखेंगे चाय पत्ती में जितनी स्मेल प्याज की आपके हाथों में थी वो सारी की सारी निकल जाती है। मैंने इसे करके देखा है, मुझे तो बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिला है। हंड्रेड परसेंट ये ट्रिक काम करती है। अच्छे से मैंने अपने हाथों को मला और जितनी भी स्मेल थी ना हाथों की वो निकल चुकी थी।
उम्मीद करती हूँ ट्रिक भी आपको पसंद आएगी और इसे एक बार आप ज़रूर करके देखिएगा। तो ये ट्रिक भी आपको बहुत ज़्यादा आपके कामों को आसान बना देगी। दूसरा यूजफुल हैक भी प्याज से ही जुड़ा हुआ है। तो बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे घर में तीन चार टाइम सब्ज़ियाँ बनती है और उन सब में प्याज डलना होता है। तो कोशिश कीजिए एक ही बार में आप प्याज को छील के रख लें और पानी वाली ट्रिक मैंने पहले बताई थी तो इससे क्या होता है कि जो प्याज का स्वाद है वो खत्म हो जाता है। तो कोशिश कीजिएगा पानी में ना डिप करते हुए आप किचन डस्टर को ही इसमें डिप कर दीजिए। इसे अच्छे से हमने गीला करना है। इसके बाद में निचोड़ के इसका पानी निकाल देना है एक्स्ट्रा जितना भी है। और जो ये प्याज हमने छिलका उतार के रखा है, इस किचन डस्टर के अंदर आप रख दीजिए। जब आप सब्ज़ी कटिंग करते हैं या आटा लगाते हैं, उसके बीच में जो टाइम होता है, उस टाइम इस ट्रिक को यूज़ करके देखिएगा। प्याज आपकी आँखों में बिल्कुल नहीं लगने वाला है और दिन भर में अगर तीन चार बार सब्ज़ी बनती है और प्याज बार बार डालने का काम होता है, यानी कि प्याज की ही सब्ज़ी में बेसिक मसाला बनता है, तब तो आपने दिन भर के जितने प्याज है या जितनी बार की आपकी सब्ज़ी बनती है, पूरे प्याज कटिंग करके इस तरीके से किचन डस्टर में रख सकते हैं। इससे प्याज खराब भी नहीं होते हैं और किचन में प्याज की वजह से किसी तरह की कोई बैड स्मेल भी नहीं आती है। ये बहुत ही कमाल का हैक है, ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। इसे कटिंग करते वक्त बिल्कुल भी आँखों में से आँसू नहीं आने वाले हैं। मुझे तो बहुत अच्छा ये ट्रिक लगा है, एक बार आप भी ज़रूर करके देखिएगा। अगला यूजफुल हैक मेरा चिमटे से जुड़ा हुआ है। चिमटे से हम रोटी पकाते हैं, पराठा पकाते हैं, पर इसके ऊपर ना हम ध्यान नहीं देते हैं। तो देखिए, बहुत बार क्या होता है, इस चिमटे में ना चिकनाहट आ जाती है। हम नॉर्मल बर्तन लिक्विड से तो इसे क्लीन करते हैं, उसके बाद में इसकी जो चिकनाहट है वो बिल्कुल नहीं जाती है। तो आप यूज़ कर सकते हैं नींबू का। तो मेरे पास एक पुराना नींबू था जिसका कवर आप देख सकते हैं कि लगभग सूख चुका है, पर इसके अंदर ना जूस काफ़ी सारा था तो मैंने इसे नहीं फेंका और इसका मैं इस तरीके से यूज़ कर रही हूँ। तो आपके पास अगर फ्रेश नींबू है तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, या नींबू का जूस निकाल लीजिए, उसका जो छिलका बचता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और अच्छे से ना इस चिमटे को स्क्रबिंग करनी है। इससे क्या होगा, इसके आसपास की जितनी भी चिकनाहट है ना बहुत आसानी से निकल जाएगी। अगर चिमटे में बहुत ही ज़्यादा चिकनाहट है तब तो आप ना इसके साथ थोड़ा सा मीठा सोडा भी ऐड कर सकते हैं, उससे जितनी भी चिकनाहट है बहुत आसानी से निकल जाती है। तो हफ़्ते में एक बार आपने इस तरीके से नींबू से इसको अच्छे से स्क्रबिंग करनी है, कभी भी आपका चिमटा खराब नहीं होगा और चिकनाहट की वजह से तो बिल्कुल भी नहीं। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला ट्रिक भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। देख लेते हैं आज के अगले यूजफुल हैक। मिक्सर का यूज़ हमारे डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा होता है, कभी कभार तीन से चार बार ही चल देता है, तो हर टाइम हम इसकी Cleaning कर पाए पॉसिबल नहीं होता है। लगभग दो दिन से मैं भी इसको क्लीन नहीं की हूँ, तो सोचा मैं ये ट्रिक आपके साथ शेयर करूँ। अगर आपको पसंद आता है तो आप दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं दो ट्रिक बताऊँगी, दोनों में से जो आपको अच्छा लगता है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। एक है हार्पिक वाली। देखिए हार्पिक किसी भी तरह की जो प्लास्टिक सरफेस होती है उसको साफ करने के लिए सबसे ज्यादा काम करता है। तो यहाँ बस आप जैसे ही हार्पिक डालेंगे ना, वेट करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है कि एक दो मिनट हमने वेट करना है, हाथों हाथ ही आप Cleaning कर सकते हैं। प्लास्टिक सरफेस के लिए ये सबसे बेस्ट है। बस खाने के पानी के दाग को बहुत आसानी से निकाल देता है। तो बस मैंने इसे डाला, पुराना सा एक टूथब्रश लेना है और अच्छे से स्क्रबिंग कर देनी है, हाथों हाथ ही Cleaning हो जाती है। तो इससे आप बहुत सारी Cleaning कर सकते हैं। एक हार्पिक की छोटी सी बोतल आप किचन में ज़रूर रख लीजिएगा, जिससे आप किचन के ही जो प्लास्टिक के बर्तन हैं उनको अच्छे से क्लीन करें, जो कि चिकने हो जाते हैं तेल की वजह से और निकलने का नाम नहीं लेता है और बहुत सारे बर्तन लिक्विड हमारा खर्च होता है। तब ना आप हार्पिक का यूज़ कर सकते हैं, किसी तरीके से कोई खराब चीज़ नहीं है। ये एक क्लीनर ही है, बस यूज़ इसका टॉयलेट में किया जाता है, इसलिए सुनने में बुरा लगता है। तो यहाँ पर मैंने हार्पिक को यूज़ करते हुए अच्छे से मिक्सर जार को क्लीन कर लिया है। आप हार्पिक का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो दूसरा तरीका है यहाँ पर शैम्पू। शैम्पू हर घर में होता है तो हमेशा ना मैं एक रुपए वाले शैम्पू घर में एक्स्ट्रा ही रखती हूँ ताकि इस तरह की Cleaning में ये काम आए। तो शैम्पू लेना है और इसमें ना कुछ ऐड नहीं करना है, यानी पानी वगैरह ऐड नहीं करना है, क्योंकि हम इसे इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस के ऊपर यूज़ करने वाले हैं। अगर थोड़ा बहुत भी पानी हुआ ना तो आपके जो अप्लायंस है खराब हो सकते हैं। इससे अब आपने इसकी सरफेस को क्लीन करना है। तो यहाँ पर आप चाहे तो ब्रश का यूज़ कीजिए या फिर यहाँ पर ग्रीन स्क्रब का भी यूज़ कर सकते हैं, अगर बहुत ज़्यादा इसमें डार्क स्टैन है। तो इससे भी ना बढ़िया से Cleaning हो जाती है, खुशबू भी बहुत बढ़िया आती है। इसकी जो वायर वगैरह है, अगर ये भी गंदे हैं तो इसके लिए भी आप शैम्पू का यूज़ कर सकते हैं। ये भी बहुत यूजफुल ट्रिक है, शैम्पू का सिर्फ बालों में ही यूज़ नहीं होता है, प्लास्टिक सरफेस को भी आप बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला ट्रिक भी आपको पसंद आया होगा। चार्जर के वायर हुए या इस तरीके से मिक्सर के वायर हुए, कोई वायर वगैरह भी बहुत ज़्यादा ना गंदे हो जाते हैं जब हम इसे बार बार टच करते हैं। तो यहाँ पर दो ट्रिक मैंने बताई है आपको, एक शैम्पू वाली, एक हार्पिक वाली। जो अच्छा लगता है आप उसका यूज़ कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला यूजफुल हैक मेरा बाथरूम में यूज होने वाले इन मग्गे से जुड़ा हुआ है। तो ये जो मग्गे वगैरह होते हैं ना, जब हम इसे डेली लाइफ में यूज करते हैं तो हम इसे कितना भी क्लीन कर लें उसके बाद भी इसमें पानी के कुछ दाग ऐसे आ जाते हैं, बार बार इसे टच करते हैं तो आपने देखा होगा काले काले से ना दाग इसके ऊपर आ जाते हैं। ये हार्ड वाटर के स्टैंड होते हैं जो कि आसानी से नहीं निकलते हैं। यहाँ पे भी क्लीन करने के मैं दो ही तरीके आपको बताऊंगी, दोनों में से जो आपको अच्छा लगता है आप उसे कर सकते हैं। तो पहला यूज है यहाँ पर हार्पिक का। तो हार्पिक को जैसे ही आप डालेंगे देखना ये बहुत जल्दी से ना सरफेस पे फैल जाता है। तो एक तो हार्पिक महंगा भी आता है, तो आपके पास बिल्कुल चॉइस है आप हार्पिक का यूज करें या ना करें। तो अब बस इसके साथ यही है कि इसे डालते ही आपने छोड़ना नहीं है, हाथों हाथ ही Cleaning करते जाइए। बहुत ही आसानी से आपको रिजल्ट मिलेगा और सबसे अच्छा रिजल्ट मिलता है हार्पिक का प्लास्टिक के सरफेस के लिए। तो मुझे तो ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, एक बार जरूर करके देखिएगा। तो मैंने इसे जैसे जैसे क्लीन किया, इसके जितने दाग धब्बे थे हाथों हाथ ही क्लीन हो गए थे। अच्छे से बढ़िया से इसको क्लीन करके मैं आपको दिखा रही हूँ, इसके ऊपर जितने भी दाग धब्बे हैं वो सारे के सारे ना निकल चुके हैं। अब दूसरा तरीका मैं आपको बता रही हूँ, उसको भी आप एक बार यूज करके देखिएगा। तो देखिए जब हम हार्पिक का यूज करते हैं ना तो हाथों का बिल्कुल यूज नहीं करना है, हो सके तो ग्लव्स को पहनिए या कोशिश कीजिए कि ना के बराबर आप हार्पिक को टच करें। ये है हार्पिक को यूज करने का तरीका।
दूसरा तरीका है आपका शैम्पू। यहाँ पे भी मैंने एक रुपये वाला शैम्पू ही लिया है, बस इसे यूज़ करते वक्त आपने अपने हाथों का यूज़ करना होगा। यहाँ पर चाहिए हमें स्क्रबर, स्टील स्क्रबर मत यूज़ कीजिएगा, इस तरह का ये जो ग्रीन स्क्रबर है इसका यूज़ कीजिएगा। अच्छे से इसको जैसे हम बर्तन साफ करते हैं उस तरीके से साफ कीजिएगा। जितने भी स्टैंड है बहुत आसानी से निकल जाते हैं, क्योंकि शैम्पू हमारे बाथरूम में होता ही है, तो आप ना शैम्पू का यूज़ कर सकते हैं। मैंने बाथरूम से बाहर निकल के आपको कोई Cleaning का तरीका नहीं बताया है। बाथरूम में जो रखी हुई चीजें हैं उसी से पानी के मग्गे को क्लीन करना बताया है। पानी की जो बाल्टी है, पटा है, आप उसको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो शैम्पू से भी हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आता है। बस स्क्रबिंग आपको यहाँ पे करनी पड़ेगी। हार्पिक में आपको स्क्रबिंग नहीं करनी पड़ती है, हाथों हाथ ही रिजल्ट आ जाता है और इंस्टेंट सॉल्यूशन है। तो दोनों में से यहाँ पे भी आपको जो अच्छा लगता है उस ट्रिक का आप यूज कर सकते हैं। देख लेते हैं आज का अगला यूजफुल हैक। कंघे का यूज हमारी डेली लाइफ में बहुत ज्यादा किया जाता है, तो जब भी आप कंघा यूज करते हैं कोशिश कीजिएगा लाइट कलर का ही कंघा लेकर आए घर पे, क्योंकि इसके ऊपर जो गंदगी है बहुत आसानी से दिख जाती है। जैसे ही आपको देखने में आएगा कि ये गंदे हो चुके हैं, आप हाथों हाथ इन्हें क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि गंदे कॉन्ग को बार बार सिर में डालना अच्छी बात नहीं होती है, स्केल खराब होते हैं और बहुत बार इन्फेक्शन भी हो जाता है। तो जब भी आपको कॉन्ग गंदा लगता है तो आप ना यहाँ पर लगा लीजिए कपड़े धोने वाला हल्का सा साबुन और यूज कीजिए कपड़े ही घिसने वाले ब्रश का। कंघे के अंदर बहुत ज्यादा गंदगी इकट्ठा होती है जो कि तेल की वजह से इकट्ठा हो जाती है। जब तेल और मिट्टी आपस में मिक्स होते हैं तो वो हमारे कंघे के ऊपर निशान के रूप में आ जाते हैं, जो गंदगी निकलने में बिल्कुल आसान नहीं होते हैं। आपको बहुत सारे यहाँ पे ट्रिक मैंने पहले भी बताया है, शैम्पू का बताया है, पाउडर का ट्रिक बताया है, पर वो ना थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होता है और अलग से हमें टाइम निकालना होता है। पर अगर आपको लगता है कंघा गंदा है तो बस आपने जब भी आप नहाने जाते हैं वॉशरूम में बस इसे पटक दीजिए और जब भी आपको टाइम मिलता है एक मिनट से भी कम वक्त लगेगा और हाथों हाथ ही ना आपकी जो कंघ वगैरह है क्लीन हो जाते हैं। मुझे तो बहुत कमाल का हैक लगा, एक बार आप भी जरूर करके देखिएगा। चलिए मिलते हैं अगली यूजफुल वीडियो में जो आपके घर और किचन के काम को आसान बनाए। देखने के लिए धन्यवाद।